नमस्कार, Teachers Academy से मैं हूं अम्बरीश शुक्ल। नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब। अभी मैंने एक वीडियो जारी किया था जिसमें मैंने ये बताया आप सबको कि किस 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 किताब को आप UPTET प्राथमिक स्तर के लिए पढ़ सकते हैं और क्या-क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। लेकिन जो किताबों को सजेस्ट किया गया है, आपके पास बहुत सारा समय होता है, दो महीने का, चार महीने का, पाँच महीने का समय होता है, तब उन किताबों का आप अध्ययन कर सकते हैं। इसलिए अगर आपके पास शॉर्ट नोट्स हो या किसी का गाइडेंस हो तो आपके लिए बेहतर स्थिति बना सकती है। अभी मैं एक जो सूचना देने के लिए आया हूँ, ये बीएड वालों के लिए बहुत बड़ी सूचना है, खुशखबरी की सूचना है और ये एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन के जैसा है। अभी यहाँ के समाचार पत्रों ने ये कवरेज दिया है जिसकी चर्चा मैं आपके सामने कर रहा हूँ। ये है, राज्य सरकार अक्टूबर में प्रस्तावित शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी के प्राथमिक स्तर और अगली पंचानवे हजार चार सौ चौवालीस सहायक अध्यापक भर्ती में बीएड धारियों को मौका देने जा रही। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी डॉक्टर सुत्ता सिंह की ओर से शासन को भेजे गए प्रस्ताव में प्राथमिक स्तर की टीटी में बीएड डिग्रीधारियों को सम्मिलित करने का अनुरोध किया गया है। राष्ट्रीय अध्यापक अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई ने 28 जून की अधिसूचना में बीएड डिग्रीधारियों को भी कक्षा एक से पाँच तक के स्कूलों में शिक्षक भर्ती के योग्य मान लिया था। इसके बाद एक अगस्त को केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई की ओर से केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा CTET के लिए जारी अधिसूचना में बीएड को प्राथमिक स्तर की परीक्षा से बाहर कर दिया था। सीबीएसई के इस फैसले के खिलाफ बीएड डिग्रीधारियों ने इलाहाबाद हाईकोर्ट में याचिकाएं की हैं। उनका तर्क है कि देश में शिक्षकों की योग्यता का निर्धारण एनसीटीई करती है। एनसीटीई ने जब बीएड को प्राथमिक स्तर में अध्ययन के योग्य मान लिया है, और वो कैसे माना, क्योंकि हम लोग जो बीएड डिग्रीधारी थे वो सब केस जीत गए। फिर से मैं ये चीज़ स्पष्ट करना चाहता हूँ कि बीएड और बीटीसी से मेरी व्यक्तिगत रूप से किसी से कोई सहानुभूति नहीं है, न किसी के साथ कोई पक्षपात है। हाँ, बस कह, कहना इतना चाहता हूँ कि आपको सीटें लड़ कर लेनी है और हर एक अभ्यर्थी आपका प्रतिद्वंदी है। ऐसी अवस्था में आप बीटीसी और बीएड का वहम अपने दिमाग से जितना जल्दी होगा निकाल दीजिए, क्योंकि इस वहम में आप पड़े रहेंगे तो हो सकता है द्वेष के कारण आप पढ़ न पाएँ। आपको कर कर दिखाना है। आप बीएड वाले हैं, आपको लगता है कि बीएड वाले अच्छा कर लेंगे, तो बीएड वालों को अच्छी से तैयारी करके सीटें आजमानी चाहिए और सीटों पर कब्जा जमाना चाहिए। आप बीटीसी वाले हैं तो आपको मेहनत करके सीटों पर कब्जा जमाना चाहिए। दोनों के लिए बहुत ही खुला मंच है और अपनी अपनी प्रतिभा को दिखाते हुए आप चयन लीजिए। तो मित्रों, ये एक अच्छी सूचना थी जिसमें आ, सरकार से ये मांगा गया है, ये कहा गया है, प्रस्ताव भेजा गया है, स्वीकृति सरकार दे कि क्या बीएड वालों को भी शामिल किया जाए। तो केवल ये एक ऑफिशियल प्रक्रिया है, इसमें कहा यह जा सकता है कि एक औपचारिकता मात्र है, क्योंकि सरकार ना नहीं कह सकती है, क्योंकि सरकार के बस की भी बात नहीं है और सरकार के अधिकार क्षेत्र की बात भी यह नहीं है, क्योंकि एन ने जब कह दिया है तब कोई भी इसको रोक नहीं सकता है, इसलिए ये केवल औपचारिकता मात्र है। शासन अपनी अनुमति दे देगा और आने वाली पंद्रह तारीख को नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा, जिसमें बीएड अभ्यर्थियों को शामिल कर लिया जाएगा। तो आप सब बिना डरे, बिना सहमे, बिना किसी सोचे समझे, बिना किसी भ्रांति के, बिना किसी संदेह के तैयारी प्रारंभ कर दीजिए और मन से पढ़िए। हमारे चैनल से जिस तरह की भी सुविधाएं आप लेना चाहते हैं, नोट्स की सुविधा, क्लास की सुविधा, किताबों के सजेशन की सुविधा, क्या पढ़ें क्या न पढ़ें, कितना पढ़ें, कहाँ पढ़ें, कोई भी दिक्कत आपको आती है तो Teachers Academy हमेशा आपके साथ खड़ी मिलेगी। और हमारे चैनल को अभी तक आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली हर सूचना आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और टेट, CTET और जो अभी आने वाली लगभग चौरानवे हज़ार के करीब वैकेंसी है उस पर पूरा फोकस रहेगा। हमारी पूरी टीम बहुत अच्छे से काम कर रही है, इसलिए हमारा सहयोग करें। कमेंट बॉक्स में आए, जो आपका सुझाव हो सुझाव दे सकते हैं। बाकी सारी बातचीत के लिए भी आप आमंत्रित हैं। और नेक्स्ट वीडियो तक आप सबका धन्यवाद। नमस्कार, शुभ दिन।